हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन में। सैटरडे रिवीजन आज आपका सेशन है। पूरे हफ्ते भर की खबरों को हम लोग रिवाइज करेंगे, ध्यान से सुनना है, ठीक है। जो नई न्यूज़ आएंगी उसे नोट कर लेना, जो पुरानी है उसे रिवाइज कर लेना। चलिए चलिए बच्चे स्टार्ट करते हैं आज के आज का पूरा वीकली सेशन। देखिए, हाल ही में प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, क्या नाम है इनका? इनका नाम काफ़ी आसान सा है, आप लोगों को याद रहेगा। आपके आसपास भी कोई ना कोई बच्चा ऐसा होगा जिसका नाम ये होगा, बहुत कॉमन सा नाम है बच्चे। इनका नाम है राहुल नवीन, ठीक है, राहुल नवीन। इन्हें क्या किया गया है, ईडी यानी कि प्रवर्तन निदेशालय के हेड के रूप में, निदेशक के रूप में, डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत और इजराइल ने किस संस्थान में एक नया जल प्रौद्योगिकी केंद्र स्थापित करने के लिए सहयोग किया है? अब ये एग्रीमेंट की न्यूज़ है, ठीक है। दो देशों के बीच में सहयोग समझौता हुआ है भारत और इजराइल के बीच में। किस चीज़ को लेकर के हुआ है कि दोनों देश मिलकर के वाटर टेक्नोलॉजी सेंटर बनाएंगे, वाटर टेक्नोलॉजी सेंटर बनाएंगे। अब वाटर टेक्नोलॉजी सेंटर जो बनाया जाएगा इन दो देशों के द्वारा, वो इनमें से किसी एक आईआईटी में बनेगा, ठीक है। तो वही आपको याद करना है कि कौन सी आईआईटी में बनेगा। ये बनेगा बच्चे आपका आईआईटी मद्रास यानी कि तमिलनाडु में, ठीक है, आईआईटी मद्रास में। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री लड़की बहन योजना, इसके संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ध्यान से सुन लीजिए इस स्कीम का नाम। ऐसी स्कीमें बच्चे आपकी, अभी हमने कुछ दिनों पहले जो है आपका लाडली बहना इस तरीके की स्कीम पड़ी थी, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा निकाली गई थी। अब ये स्कीम उससे अलग है, ये जो है किसके द्वारा निकाली गई है, महाराष्ट्र सरकार के द्वारा निकाली गई है। याद रखना, मुख्यमंत्री लड़की बहन स्कीम। अब मुख्यमंत्री लड़की बहन स्कीम जो है इसके बारे में चार सेंटेंस है। इस योजना के तहत पात्र महिलाओं को प्रति माह दो हजार रुपये मिलेंगे। यह योजना मध्य प्रदेश की लाडली बहना योजना के आधार पर बनाई गई है। इस योजना की वार्षिक लागत तीस हजार करोड़ होने का अनुमान है। अठारह से साठ वर्ष की आयु की महिलाएं इस योजना के लिए पात्र हैं। तो इनमें से बच्चे कौन सा वाला सही पूछा हुआ है, संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा वाला सही है, is correct, ठीक है। तो इनमें से एक आपका सही है, जैसे हमने पढ़ा था लाडली बहना योजना किसकी थी, वो वो थी मध्य प्रदेश सरकार की। बस उसी तर्ज पे सेम टू सेम वही स्कीम बच्चे आपकी लाडली बहना योजना के ही आधार पे मुख्यमंत्री लाडली लड़की बहन जो है आपकी लाडकी बहन जो आपकी योजना है वो लॉन्च की गई है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा, यानी कि एकनाथ शिंदे की सरकार के द्वारा। अगला प्रश्न है, अरुणाचल प्रदेश में हाल ही में खोजी गई खाद कीट प्रजाति कोरिडियस एडी, इसके बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए बच्चे, एक ऐसा इंसेक्ट की स्पीसीज मिली है जिसे खाया जा सकता है, ठीक है, याद रखिएगा थोड़ा सा इस इंसेक्ट का जो नाम है ना वो आपको पूछा हुआ है, उसके बारे में थोड़ा सा एक आ, यहाँ पे इसका नाम ये देखिए कोरिडियस एडी, ठीक है, आपको दिख रहा होगा कोरिडियस एडी, ये क्या है, एक कीट की प्रजाति है, इंसेक्ट की स्पीसीज है। और किस तरीके की स्पीसीज है, इसे खाया जा सकता है, ठीक है। तो ये जो आपका इंसेक्ट की स्पीसीज है अरुणाचल प्रदेश में मिली है। और इसके बारे में एक चीज़ सही है बच्चे, गलत वालों को हम नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ सही वालों को पढ़ेंगे। इसका नाम अरुणाचल प्रदेश में एक भौगोलिक स्थान पर रखा गया है, इसका नाम एक प्रमुख कीट विज्ञानी के सम्मान में रखा गया है, इसका नाम अरुणाचल प्रदेश की आदि जनजाति के सम्मान में रखा गया है। ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। तो आदि जनजाति कहां पर पाई जाती है आपको पूछा जाएगा तो अरुणाचल प्रदेश में पाई जाएगी, फट से आंसर करना है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में आपकी पाई जाती है। दूसरा इसका नाम देखिए बच्चे, ये है कोरिडियस और ये है एडी, ठीक है। तो एडी मतलब कि यहाँ पे क्या है, एक जनजाति है, कहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश में। और किस प्रकार का कीड़ा है ये, ये इंसेक्ट जो है ये खाया जा सकता है। अगला है एशिया का कौन सा हवाई अड्डा एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल यानी कि एसीआई का उच्चतम स्तर पांच मान्यता प्राप्त करने वाला पहला हवाई अड्डा बन गया है। कौन सा वाला एयरपोर्ट है जिसने कि ये आ, मुकाम छू लिया है, ये आपको मुझे बताना है। देखिए इसमें आपको बच्चे सारे के सारे एयरपोर्ट जो दिख रहे हैं ये इसमें आपके इंडिया के भी हैं, इंडिया के बाहर की भी हैं। चांगी एयरपोर्ट है, नारिता इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, आपका केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। तो इनमें से कौन सा वाला एयरपोर्ट है जिसे कि फाइव फाइव लेवल का सर्टिफिकेशन मिला है? ये आपका केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। कहाँ पे ये? ये आपका कर्नाटका के अंदर, कर्नाटका के अंदर बेंगलोर में, ठीक है, याद रखिएगा बेंगलोर में आपका जो है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जिसके की ये मान्यता मिली है और ये मान्यता प्राप्त करने वाला हमारे देश से पहला एयरपोर्ट है। अगला है बच्चे कृषि डीएसएस, इसके बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कृषि डीएसएस, पहले इसके बारे में पढ़ लेते हैं। देखिए कृषि डीएसएस जो है अभी हाल ही में कृषि राज्य मंत्री कौन है, भगीरथ चौधरी हैं, इनके द्वारा ये कृषि निर्णय सहायता प्रणाली, इसका जो फुल फॉर्म है वो है आपका कृषि निर्णय सहायता प्रणाली। डीएसएस का मतलब है डिसीजन सपोर्ट सिस्टम। ये डीएसएस जो है डिसीजन सपोर्ट सिस्टम ये लॉन्च किया गया है। अब इसका अनावरण किया गया है, लेकिन इसका इस्तेमाल कैसे किया जाएगा, क्या इसका उपयोग होंगे, क्या इसके फायदे होंगे? ये एक भू स्थानिक मंच है जो कि फसल की स्थिति, मौसम पैटर्न, जल संसाधनों, मृदा स्वास्थ्य पर वास्तविक समय की जानकारी प्रदान करेगा, ठीक है। मतलब एक ऐसा इंटीग्रेटेड प्लेटफॉर्म बना दिया गया है कि जहां पे एग्रीकल्चर से रिलेटेड, फसलों से रिलेटेड हर पॉसिबल जो डाउट होते हैं ना, वो सारी की सारी जो है आपकी जो भी पॉसिबल समस्याएं होती हैं वो सारी के सारे सॉल्यूशन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो जल संसाधन, मृदा स्वास्थ्य, फसल की स्थिति, मौसम का पैटर्न, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो बस इसी के बारे में बच्चे आपका है कि डीएसएस के बारे में कौन सा कथन सही है इनमें से। तो डीएसएस के बारे में कौन सा कथन सही लग रहा है आपको? देखिए कृषि डीएसएस को कृषि उपकरण खरीद के लिए सब्सिडी प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। कृषि डीएसएस संभावित कृषि आपदाओं के बारे में प्रारंभिक चेतावनी देने के लिए उपग्रह इमेजनरी का प्रयोग करेगा, या फिर कृषि डीएसएस रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों को बढ़ावा देने पर केंद्रित है। ये तो बिल्कुल ही नेगेटिव हो गया है ना। उसके पहले क्या था, सब्सिडी, सब्सिडी वाले में भी बिल्कुल नहीं है, ठीक है। कृषि डीएसएस कृषि उपज के विपणन के लिए एक मंच है उपज के विपणन के लिए, डिस्ट्रीब्यूशन के लिए एक मंच है, ये भी नहीं है। तो इसमें सही जवाब क्या होगा? एक ही सेंटेंस आपका सही है कि कृषि डीएसएस क्या करेगा, ये बच्चे आपका आपदाओं को, कृषि में जो भी आपदाएं आने वाली है, जैसे कि बहुत भारी बारिश होने वाली है, कहीं पे जो है आपका कोई फ्लड आने वाला है, इस तरीके से जिससे कि हमारी एग्रीकल्चर को कोई खतरा हो सकता है, तो कृषि डिजास्टर को पहले ही पहचानने के लिए, पूर्व चेतावनी के लिए ये क्या करेगा, सैटेलाइट इमेजिंग का इस्तेमाल करेगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका कृषि डीएसएस, याद रखिएगा बच्चे, इसे सपोर्ट सिस्टम है। अगला है जियो पारसी योजना का प्राथमिक उद्देश्य क्या है। अभी हाल ही में हमने पिछले ही वीक जो है एक न्यूज़ पढ़ी थी कि भारत सरकार के द्वारा एक जियो पारसी योजना लॉन्च की गई है। ठीक है, हमारे जो माइनॉरिटी मिनिस्ट्री है, जो अल्पसंख्यक मंत्रालय है, उनके द्वारा ये आपका किया गया था। ठीक है, तो ये जियो पारसी में बेसिकली क्या है, ये आपका एक ऑनलाइन पोर्टल है जहाँ पर कि जो पारसी कपल्स होंगे, जो पारसी कपल्स होंगे उनके पारसी कपल्स की जो शादियां होती हैं उनको रजिस्टर्ड यहाँ पे किया जाएगा। ठीक है, तो जियो पारसी बेसिकली क्या है बच्चे की जो पारसी लोग हैं भारत में, उनकी पॉपुलेशन मैंने आपको बताई थी कि कितनी ज़्यादा कम है, बहुत ज़्यादा अल्पसंख्यक है और लगातार बच्चे इनकी पॉपुलेशन क्या है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, घट रही है लगातार। ठीक है, तो पारसी लोगों की जो जनसंख्या है उसे रिवाइव करने के लिए, उन्हें रिवर्स करने के लिए जो है आपका जियो पारसी योजना का पारसी योजना जो है लॉन्च की गई है। तो इसका प्राथमिक उद्देश्य क्या होगा, इसका प्राथमिक उद्देश्य क्या है बच्चे, इसका है to reverse the declining trend in the Parsi population. ठीक है, तो जब पारसी लोग आपस में शादी करते हैं, है ना, तो उनके लिए जो पारसी कपल्स हैं उनके रजिस्ट्रेशन को लेकर के जो है आपका ये पूरा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाया गया है, पारसी आबादी में गिरावट की प्रवृत्ति को उलटने के लिए। अगला है आर्किड प्रजाति ग्रेस्टो ग्रेस्ट्रोडिया इंडिका, इसकी खोज की गई है, कौन से अभ्यारण्य में की गई है ये आपको पूछा गया है। अब देखिए बच्चे, न्यूज़ तो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि आर्किड का एक नया स्पीसीज मिला है। ठीक है, एक नया स्पीसीज जो है आर्किड पौधे का मिला है, ये कहाँ पे मिला है, ये मिला है सिक्किम में। ठीक है, तो सिक्किम में कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसके भीतर ये नया पौधा मिला है, ये नए पौधे की प्रजाति मिली है। तो सिक्किम में बच्चे इनमें से कौन सा है आपका फेम्बोग्लो, याद रखना है इसका नाम। ठीक है, इसका नाम है आपका फेम्बोग्लो। ठीक है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है, सिक्किम में है। इसके भीतर जो है ये नया ऑर्किड का प्रजाति मिली है। अगला है न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र में भारत का अगला स्थायी प्रतिनिधि किसे चुना गया है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका, ये आने वाले समय के लिए होने वाला है। ठीक है, रुचिरा काम्बोज जी के बाद में, रुचिरा काम्बोज जी के बाद में ये आपके अगले क्या है, परमानेंट क्या बन गए हैं बच्चे, परमानेंट एम्बेसडर बन गए हैं। कहाँ के लिए, ये यूनाइटेड नेशन के लिए। ठीक है, तो नाम क्या है इनका, इनका नाम है पी हरीश। ठीक है, याद रखिएगा पी हरीश इनका नाम है। इन्हें जो है अपॉइंट किया गया है रुचिरा काम्बोज की जगह पे, जो कि दो महीने से पोस्ट खाली थी यूनाइटेड नेशन में, जो हमारे परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, प्रतिनिधि होते हैं, ठीक है, उनके पद पे चुना गया है पी हरीश जी को। अगला है भारतीय कैलेंडर के किस दिन संस्कृत दिवस मनाया जाता है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा है आपको, ठीक है, क्योंकि अधिकतर डेज में बच्चे हम क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट डेज में हम सिर्फ तारीख याद रखते हैं। ठीक है, तो ये आपका याद रखिएगा कि भारत में हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग जो संस्कृत दिवस मनाया जाता है ये किस दिन मनाया जाता है? ये मनाया जाता है बच्चे सावन मास की पूर्णिमा को, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपका याद रखिएगा, full moon day of Sawan, ठीक है। जो श्रावण का महीना होता है ना, जब बारिश होती रहती है बहुत ज़्यादा, जब जो है सावन के सोमवार के व्रत भी आप आप में से कुछ लोग रखते होंगे, ठीक है, तो वो वाला महीना, तो उस वो इस महीने जो है आपकी बहुत सारी कांवड़ यात्राएं भी चलती हैं, ठीक है, वो वाला महीना। तो श्रावण के जो पूर्णिमा सी होती है, जो फुल मून डे होता है, उस दिन जो है संस्कृत दिवस मनाया जाता है। राम नारायण अग्रवाल जिनका हाल ही में निधन हो गया है, किस मिसाइल के कार्यक्रम में उनके योगदान के लिए जाने जाते थे? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, मैंने आपको बताया था कि न्यूज़ थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। राम नारायण अग्रवाल, इनका फील्ड आपको पूछा जाएगा बच्चे, बहुत फेमस जो है साइंटिस्ट थे, ठीक है। और भारत में जब आपकी मिसाइल टेक्नोलॉजी शुरू हुई थी उस समय से जो है आपका, जब तक ये 2005 तक आ, मतलब इन्होंने अपनी जब तक कंट्रीब्यूट किया, मतलब जब तक इनकी सर्विस रही तब तक जो है इन्होंने मिसाइल के निर्माण में कॉन्ट्रीब्यूशन किया। और कौन सी वाली मिसाइल के लिए? ये बच्चे आपका है अग्नि। याद रखिएगा कि अग्नि के निर्माण में जो है इन्होंने बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन किया था, राम नारायण अग्रवाल, ठीक है। अगला है आपका निपुण क्या है, ये भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड ही एक न्यूज़ है। निपुण क्या है, ठीक है, निपुण के बारे में थोड़ा सा याद रखिएगा, सिर्फ बेसिक सी चीज़ें बच्चे इसके बारे में आपको याद रखना है कि निपुण है क्या आपका, ठीक है। ये आपको <clears throat> देखिए निपुण क्या है, निपुण जो है सीमा सुरक्षा के लिए विकसित एक प्रकार का निगरानी ड्रोन है। भारतीय सेना के लिए विकसित एक नई एंटी पर्सनल माइन है। नौसेना रक्षा के लिए एक उच्च ऊर्जा लेजर हथियार प्रणाली है। सैन्य उपयोग के लिए एक उन्नत संचार प्रणाली है। तो इसे याद रखिएगा बच्चे, ये क्या है, एंटी पर्सनल माइन, ठीक है, एंटी माइन डेवलप किया गया है किसके लिए, इंडियन आर्मी के लिए, भारतीय सेना के लिए। आपको पता है ना कि जब युद्ध क्षेत्र में कहीं कहीं पे जो है आपका ज़मीन के नीचे माइंस बिछी रहती हैं ना, तो ये जो सिस्टम है निपुण, ये क्या है, ये आपका कि एंटी माइन सिस्टम है जो बता देगा कि इतनी दूर पे जो है माइंस बिछी हैं, ठीक है। इस तरीके का सिस्टम जो है ये डिटेक्टर भी कह सकते हैं इसे, ठीक है। तो ये जो है एंटी माइन सिस्टम है, निपुण नाम है इसका, और किसके लिए इसे बनाया गया है, इंडियन आर्मी के लिए इसे डेवलप किया गया है। अगला है मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, अगर आपको याद हो बच्चे, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा ये स्कीम लॉन्च की गई थी, ठीक है, और इसके जरिए इन्होंने कुछ घोषणा की थी। तो इसके जरिए इन्होंने क्या घोषणा की थी कि जो महिलाएं हैं 21 से लेकर के 50 साल की, जो महिलाएं हैं 21 से लेकर के 50 साल की उम्र के बीच में, उनको हर महीने एक हज़ार रुपये दिया जाएगा, पॉकेट मनी के रूप में एक हज़ार रुपये दिया जाएगा, ठीक है। इसका मतलब है साल का जो है बारह हज़ार रुपये जो है उन्हें दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा महिलाओं के लिए है, 21 से 50 के बीच की जो आपकी महिलाएं हैं।
International centre for responsible tourism India chapter का 2024 का गोल्डन अवार्ड किसे दिया गया है? गोल्डन अवार्ड किस चीज़ का? रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म का। रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म का 2024 का जो अवार्ड मिला है वो कौन सी राज्य की सरकार को दिया गया है, ये आपसे पूछा है। तो बच्चे कौन सी राज्य की सरकार को दिया गया है? इनमें है आपका केरला। पिछली बार भी केरला को ही मिला था, इस बार भी केरला को ही मिला है, केरला टूरिज्म को, ठीक है, केरला टूरिज्म को ये पुरस्कार दिया गया है। वेस्टर्न इंडिया बिलियर्ड्स एवं स्नूकर चैंपियनशिप में बिलियर्ड्स फाइनल में किसने जीत लिया है? तो बिलियर्ड्स जब भी नाम आता है पहला नाम जो हमारे दिमाग में आता है वो है पंकज आडवाणी का, ठीक है। इस बार भी इन्होंने जीत लिया है, पंकज आडवाणी को याद रखिएगा। Western India billiards and snooker championship इन्होंने जो है फाइनल जीत लिया है इंडिया के लिए। अगला है भारत के अगले रक्षा सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारत के अगले रक्षा सचिव कौन होने वाले हैं? इनका नाम है मिस्टर राजेश कुमार, ठीक है, राजेश कुमार। आपके पड़ोस में जो रहते हैं ना बच्चे राजेश, ठीक है, वो बन गए हमें हमारे अगले रक्षा सचिव, याद रखिएगा राजेश कुमार। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा सुधार अमृत भारत स्टेशन योजना का केंद्र नहीं है? अब एक स्कीम है, नई स्कीम नहीं, पुरानी ही स्कीम है, ये है आपका बच्चे अमृत भारत स्टेशन योजना। बेसिकली ये आपकी केंद्र सरकार की स्कीम है और केंद्र सरकार क्या कर रही है, केंद्र सरकार जो है इसके तहत एक साथ जो पुराने स्टेशन हैं उनको जो है नई तकनीक से जो है लैस करने की कोशिश कर रही है, यानी कि उन्हें अपग्रेड किया जा रहा है, ठीक है। तो पहले तो इसे याद रखिएगा कि ये जो है आपका अमृत भारत स्टेशन योजना, इसके तहत क्या किया जाएगा, जो हमारे पुराने रेलवे स्टेशन हैं उनको क्या किया जाएगा, पुनर्जीवित किया जाएगा या फिर उन्हें जो है आपका रिकंस्ट्रक्ट किया जाएगा, उनमें जो है टेक्नोलॉजी लगाई जाएगी, जो भी आपकी अपग्रेडेड चीज़ें हैं वो सारी की सारी जो है आपकी यहाँ पे इंक्लूड की जानी है, ठीक है। तो जो नहीं है बच्चे वो आपको पूछा है कि इनमें से जो है आपका क्या नहीं किया जाना है। तो देखिए थोड़ा सा ध्यान से और कॉमन सेंस से आपका ये प्रश्न बनेगा। यात्री सुविधाओं में सुधार किया जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, यात्री सुविधाओं में सुधार किया जाएगा, बेहतर यातायात परिसंचरण किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद है अंतर मॉडल एकीकरण किया जाएगा और एक है आपका ट्रेन की गति को बढ़ाया जाएगा। तो इसमें ट्रेन की गति को बढ़ाना नहीं है, ठीक है, इंक्रीज ट्रेन स्पीड ये इसमें एक काम नहीं है। बाकी बच्चे सारी की सारी जो चीज़ें हैं, पैसेंजर का जो एम्यूनिटीज़ है, उनकी जो भी सुविधाएं हैं वो सारी की सारी इंप्रूव की जानी है। ट्रैफिक सर्कुलेशन जो है आपका वो बेटर किया जाना है। कई बार आप लोग देखते हो एग्जाम देने ही जाते हैं तो ट्रेन जो है पाँच घंटे लेट, छः घंटे लेट, ग्यारह घंटे लेट, इस तरीके से। तो ये जो आपका ट्रैफिक सर्कुलेशन है इसे भी बेटर किया जाएगा, बेहतर किया जाएगा और इंटर मॉडल इंटीग्रेशन किया जाएगा, ठीक है। तो ये बच्चे आपकी चीज़ें की जानी है, लेकिन जो नहीं किया जाएगा वो आपसे पूछा है कि ट्रेन की स्पीड बढ़ाई जानी है क्या, इसके तहत ट्रेन की स्पीड नहीं बढ़ाई जाएगी, ठीक है।
अगला है ओडिशा तट पर हॉर्सू केकड़े को टैग करने के लिए किस संगठन ने ओडिशा वन विभाग के साथ में सहयोग किया है? इसे याद रखिएगा बच्चे, हॉर्सू केकड़ा, हॉर्सू केकड़ा जो है ये हॉर्सू मतलब कि जो घोड़ा होता है, घोड़े के पंजे के जैसे दिखने वाला केकड़ा है। और इसकी खासियत क्या बताई थी मैंने आपको, इसके बच्चे दो प्रजातियां भारत में पाई जाती हैं, आपका उड़ीसा के तट पर मिलेगा, आपको जो है ये वेस्ट बंगाल के तट पर मिलेगा। इसकी खासियत यह है कि ये अभी दुनिया के जो सबसे पुराने जीव हैं उनमें से अधिकतर तो मर गए हैं, लेकिन जो जिंदा है ना उनमें से जो है आपका ये जीव है, ठीक है। तो बहुत पुराने जो जीव हैं हमारी पृथ्वी पे, जब से पृथ्वी बनना शुरू हुई, जब से पृथ्वी बन रही है, ठीक है, उतने पुराने जीवों में से जो है आपका कुछ ही जीव बचे हैं अभी, और वो उनमें से एक जो है आपका ये है, ठीक है। तो इसे संरक्षित करने के लिए बचे आपका इन्हें इनकी टैगिंग करने के लिए, इनके का, जो है काउंटिंग करने के लिए इनमें से कोई एक अनुसंधान संस्थान है जिसके द्वारा किसके किसके साथ में, उड़ीसा के सरकार के साथ में, उड़ीसा के वन विभाग के साथ में एग्रीमेंट किया गया है। तो कौन सा है ये? ये है आपका भारतीय प्राणी सर्वेक्षण, zoological survey of India, zoological survey of India के द्वारा ये एग्रीमेंट किया गया है। किसके साथ में? उड़ीसा के वन विभाग के साथ में। अगला है ब्रह्मपुत्र मेल एक्सप्रेस पर उन्नत जल स्तर निगरानी प्रणाली का उद्घाटन किस रेलवे स्टेशन पर किया गया है? ध्यान से सुनिए इसे, ब्रह्मपुत्र मेल एक्सप्रेस, ये ट्रेन का नाम आपको दिया हुआ है, ठीक है। इस पर उन्नत जल स्तर निगरानी प्रणाली, ठीक है, कैसा सिस्टम लगाया गया है जो कि वाटर लेवल मॉनिटर करेगा, ठीक है। वाटर लेवल को मॉनिटर करने के लिए एक अपग्रेडेड सिस्टम इस पे लगाया गया है। और ये कहाँ पे इनोग्रेट हुआ है? ऑब्वियसली बात है, ट्रेन का नाम तो बता दिया कि ब्रह्मपुत्र मेल एक्सप्रेस में सिस्टम लगाया है, लेकिन इसे कौन से रेलवे स्टेशन पे जो है आपका क्या किया गया है, इनोग्रेट किया गया है। तो ये रेलवे स्टेशन है आपका असम में, गुवाहाटी में, कामाख्या रेलवे स्टेशन, ठीक है, Brahmaputra mail express Kamakhya railway station. अगला है DOPW, पहले तो इसका फुल फॉर्म मैं आपको बता देती हूँ, department of pension pensioner welfare, ठीक है। DOPW इसका मतलब क्या होता है बच्चे? इसका मतलब है आपका department of pension and pensioners welfare. अब ये जो फाउंडेशन है, ये जो आपका ऑर्गेनाइजेशन है, इसके द्वारा एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है जिसका नाम है भविष्य, ठीक है, नाम क्या है? भविष्य। भविष्य नाम का सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है। तो इसका प्राथमिक उद्देश्य पूछा है कि क्यों लॉन्च किया है, क्या होगा, क्या फायदा होगा इससे, क्या करने के लिए जो है इसे लॉन्च किया गया है। तो पहले तो याद रखना कि इस डिपार्टमेंट के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है और इस डिपार्टमेंट ने इसे क्यों लॉन्च किया है, क्या होगा इससे। तो बच्चे इससे देखिए क्या होगा आपका। सबसे पहले तो है कि कर्मचारी उपस्थिति का प्रबंध करना, फिर है आपका पेंशन प्रसंस्करण को सुव्यवस्थित करना और देरी को कम करना, फिर है कि आयकर रिटर्न की गणना करना, फिर है सरकारी भर्ती का प्रबंधन करना, ठीक है। तो ये पेंशनर से रिलेटेड है बच्चे, नाम आप देख रहे हैं डिपार्टमेंट जो आपका है DPPW, ये पेंशन से रिलेटेड है। तो पेंशन से रिलेटेड ही जो है आपका ये सॉफ्टवेयर भी है। इसमें क्या किया जाएगा, पेंशन प्रसंस्करण को सुव्यवस्थित करना और जितना डिले होता है, जो देरी होती है उसे कम करना, ठीक है। तो streamline pension processing and the reduce delays, ये याद रखना ऑप्शन नंबर बी। भविष्य सॉफ्टवेयर है, कौन से डिपार्टमेंट के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है, ये आपका DPPW, अगला है बच्चे उल्ची फ्रीडम शील्ड अभ्यास कौन से दो देशों के बीच में आयोजित किया जाता है? यूनाइटेड स्टेट जापान है, साउथ कोरिया चाइना है, आपका यूएस और नॉर्थ कोरिया है, साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया है, ठीक है। तो <clears throat> कुछ मेल तो इसमें ऐसे हैं जो कभी हो ही नहीं सकते हैं ना, कुछ मेल तो आपको दिख रहा है साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया, ठीक है, United State South Korea, South Korea China, United State और जापान, ठीक है। अगर आप बच्चे वर्ल्ड जियोपॉलिटिक्स को थोड़ा सा देखते हैं समझते हैं तो कुछ ऑप्शंस तो आपके ऑटोमेटिकली यहाँ से आउट हो जाएंगे, है ना। तो इनमें से बच्चे आपका किस किस के साथ में है, ये है आपका यूएसए और साउथ कोरिया के साथ में, ठीक है। यूएसए और साउथ कोरिया के बीच में आपका होता है, ये एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, इसका नाम है उल्ची फ्रीडम शील्ड अभ्यास, ठीक है, याद रखना इसमें यूनाइटेड स्टेट और साउथ कोरिया की आर्मी हिस्सा लेती है। अगला है शंघाई अकादमिक रैंकिंग ऑफ वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज 2024 में भारतीय विश्वविद्यालय की सूची में कौन सा संस्थान शीर्ष पर है? इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस है बेंगलुरु, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली है, ठीक है। तो इनमें से कौन सा वाला यूनिवर्सिटी है जो कि इस रैंकिंग में, रैंकिंग को ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि हम बहुत ज़्यादा रैंकिंग पढ़ते हैं इस इस तरीके के ना, तो ये आपका शंघाई अकादमिक रैंकिंग ऑफ वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज़, ठीक है। इस रैंकिंग में भारत की तरफ से पूछा हुआ है कि कौन सी ऐसी यूनिवर्सिटी है जो कि पहले नंबर पे है, तो पहले नंबर पे आपका आईआईएससी बेंगलुरु, ठीक है, Indian Institute of Technology, Indian Institute of Science, IISc Bengaluru, option number A, ठीक है, याद देखिएगा आईआईएससी बेंगलुरु जो है हमारी यूनिवर्सिटीज में, भारतीय विश्वविद्यालयों में पहले नंबर पे है। अगला है कौन सा विश्वविद्यालय भारत का पहला संविधान संग्रहालय शुरू करने जा रहा है? कौन सा यूनिवर्सिटी है और शुरू करने जा रहा है बच्चे? अभी तो जो है इसका काम शुरू हुआ है, नवंबर के महीने में जो है आपका इनोग्रेट करने की बात बताई जा रही है, किस साल जो है नवंबर तक ये आपका तैयार हो जाएगा। तो कौन सी यूनिवर्सिटी है ये? ये है आपकी Jindal global university, O P Jindal global university, इनके द्वारा ये म्यूजियम शुरू किया जा रहा है। अगला है ऊर्जा दक्षता ब्यूरो बी के अकॉर्डिंग भारत के किस राज्य में सार्वजनिक इलेक्ट्रिक वाहन ईवी चार्जिंग स्टेशनों की संख्या सबसे ज्यादा है? आपको याद होगा पहले नंबर पे है कर्नाटका, दूसरे नंबर पे है महाराष्ट्र, ठीक है। पहले नंबर पे है आपका कर्नाटका और दूसरे नंबर पे आपका महाराष्ट्र। सबसे ज्यादा जो चार्जिंग स्पॉट है ईवी के लिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए, वो कहाँ पे है? कर्नाटका पे है। अगला है अंतर्राष्ट्रीय अंत सॉरी राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस, या आपको याद होगा कल की न्यूज़ में मैंने आपको बताया था, आज 24 अगस्त है, कल आपका 23 अगस्त था, ठीक है। तो 23 अगस्त को जिस दिन बच्चे चंद्रयान जो है अपने शिव शक्ति पॉइंट पे पहुंच गया था, 23 अगस्त 2023, ठीक है। तो इस दिन हमारे लिए क्या रहा, ये हमारे लिए बहुत ही यादगार दिन रहा, इसरो के लिए जो है सबसे बड़ी सफलता का दिन रहा, ठीक है। और ये दिन जो है आपका मनाया जा रहा है भारत में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में, 23 अगस्त राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस। अगला है महाराष्ट्र के पहले सौर गांव का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? देखिए बच्चे गाँव का नाम पहले याद रखिएगा कि महाराष्ट्र का जो पहला सोलर विलेज बना है यह आपका मान्याची मान्याची वाड़ी। अब मान्याची वाड़ी है तो महाराष्ट्र में, लेकिन इसका डिस्ट्रिक्ट पूछा हुआ है, कौन सा वाला डिस्ट्रिक्ट है? ये आपका सतारा, ठीक है। अब आप कहेंगे सोलर विलेज जो है इसका मतलब क्या होता है? सोलर विलेज का मतलब होता है बच्चे कि यहाँ पे जितने हाउस होल्ड होंगे, जितने भी घर होंगे ना यहाँ पे, सभी के घरों के छतों पे जो है रूफ टॉप सोलर पैनल लगा दिया गया है, ठीक है। और ये एक स्कीम है, कौन सी स्कीम है? प्रधानमंत्री सूर्य घर योजना, ठीक है, सूर्य घर बिजली मुफ्त योजना है ना। इस तरीके से जो है आपकी योजना है, 2023 की स्कीम है, 2023 के बजट में जो है इंट्रोड्यूस की गई थी। उसके बाद में जो है आपका इस स्कीम को थोड़ा सा बढ़ाया गया। पहले सिर्फ ये स्कीम थी कि लोगों के घरों पर सोलर पैनल लगाए जाएंगे, कुछ पैसा सरकार देगी, कुछ पैसा लोग खुद देंगे। उसके बाद में इसको अपग्रेड करके ये कहा गया कि आप अपने घर पे अगर इस योजना के तहत तो सोलर पैनल लगा रहे हैं तो आपको अपनी बिजली के बिल में 300 यूनिट तक मुफ्त कर दिया जाएगा, उसे जो है आपका माफ़ कर दिया जाएगा, ठीक है। तो प्रधानमंत्री सूर्य घर बिजली मुफ्त योजना इसका नाम है और ये जो है आपका पूरे भारत में अभी लागू हो रही है। और इसी के तहत बच्चे एकनाथ शिंदे जो महाराष्ट्र के अभी सीएम है, उनके द्वारा मान्याची वाड़ी, एक गांव ऐसा है कि जहां सभी के घरों पे क्या लगा दिया इन्होंने, ये सोलर पैनल लगा दिया है, ठीक है। तो सतारा महाराष्ट्र का पहला सोलर विलेज जो है मान्याची वाड़ी बना है और डिस्ट्रिक्ट है इसका सतारा। अगला है नैस्कॉम के अध्यक्ष पद के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? नैस्कॉम ये आपका क्या है, एक non profit non profitable informal group है जिसमें कि भारत की जो टेक्नोलॉजी सेक्टर के जितने भी बच्चे टेक्नोलॉजी सेक्टर के जो कंपनियां हैं वो सारी के सारी आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो इनका एक ऑर्गेनाइजेशन है नैस्कॉम। नैस्कॉम के अभी जो वर्तमान हेड बने हैं ना, उनका नाम आपको पूछा। देखिए देवजानी घोष तो बच्चे इन्होंने ये इस्तीफा दिया है, तो इनके जाने के बाद में आपके नए व्यक्ति चुने गए हैं। देवजानी घोष पहले थे, इन्होंने इस्तीफा दिया है, इनके इस्तीफे के बाद पद खा, खाली हुआ और राजेश नंबियार को यहाँ पे चुना गया है, ठीक है। राजेश नंबियार को नैस्कॉम का हेड चुना गया है। अगला प्रश्न है, पेरिस पैरालंपिक 2024 के उद्घाटन समारोह में भारत के लिए ध्वजवाहक के रूप में किसे चुना गया है? दो व्यक्तियों को चुना गया है बच्चे, एक आपके मेल एक आपका फीमेल है। जो फीमेल है उनका नाम है भाग्यश्री जाधव। भाग्यश्री जाधव, इनका जो संबंध है, इनका खेल याद रखिएगा, इनका है शॉर्ट पुट, जिसे कहते हैं हम गोला फेंक ना, गोल गोला फेंक के खिलाड़ी हैं। और दूसरे जो पुरुष चुने गए हैं उनका नाम है सुमित अंतिल, इनका है जेवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक, ठीक है। दोनों ही एथलीट है, मतलब जेवलिन थ्रो, ठीक है। तो सुमित अंतिल को और भाग्यश्री जाधव जी को चुना गया है इसके ध्वजवाहक के रूप में, पेरिस पैरालंपिक के ध्वजवाहक के रूप में। अगला है, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने 17वें दिव्य कला मेले का उद्घाटन कहां पर किया है? दिव्य कला मेला ये जो है दिव्यांग जनों से रिलेटेड है, हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। दिव्यांग जनों से रिलेटेड एक हमेशा मेला लगता है, हर साल लगता है। इस बार ये मेला लगा है छत्तीसगढ़ के रायपुर में, याद रखिएगा वेन्यू छत्तीसगढ़ के रायपुर में जो है ये लगा है। और इसे इनोग्रेट किसने किया है? केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने। अगला है, पेरिस पैरालंपिक 2024 के लिए भारतीय दल के चीफ दी मिशन के रूप में किसे नामित किया गया है? जैसे बच्चे हमने याद किया था इसे, सेम पोजीशन हमने याद की थी ओलंपिक के लिए, जो पेरिस ओलंपिक हुआ था वहाँ पे हमारा जो दल गया था, भारतीय दल गया था, भारतीय टीम गई थी, उस टीम को हेड करने के लिए, उस टीम के स्पोक पर्सन के रूप में, आप कह सकते हैं स्पोक पर्सन, उस टीम के स्पोक पर्सन के रूप में जो है गगन नारंग जो कि पूर्व निशानेबाज है उन्हें जो है भेजा गया था। सेम वही आपका कि यहाँ पे जो पैरालंपिक में भारतीय टीम गई है इस टीम के स्पोक पर्सन के रूप में, चीफ दी मिशन के रूप में किसे भेजा गया है, इनका नाम है सत्यप्रकाश सांगवान। देखिए, और सत्यप्रकाश सांगवान बच्चे क्या है, इनके पास ऑलरेडी एक पद है, ये जो हमारी पैरालंपिक कमेटी है ना, इंडियन पैरालंपिक कमेटी, इसके उपाध्यक्ष हैं ये, ठीक है। तो देवेंद्र झाझरिया इसके अध्यक्ष हैं और इसके उपाध्यक्ष हैं सत्यप्रकाश सांगवान, इन्हें जो है आपका चीफ दी मिशन के रूप में भेजा गया है। अगला है, हाल ही में एच सी एल टेक्नोलॉजीज के नया सी सी एफ ओ किसे नियुक्त किया गया है? चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर किसे नियुक्त किया गया है? ये आपका एच सी एल टेक्नोलॉजीज है। एच सी एल टेक्नोलॉजीज को बच्चे हम काफ़ी बार पढ़ते हैं, किसके कारण? रोशनी नदार के कारण। रोशनी नदार के बारे में हमने जो है अभी पिछले से पिछले हफ्ते एक न्यूज़ पढ़ी थी कि जितने भी यहाँ पे फैमिली बिजनेस हैं इंडिया में, उनमें अगर फैमिली बिजनेसेस में बात करें तो सबसे ज़्यादा जो स्ट्रॉन्गेस्ट वुमेन है वो है आपकी रोशनी नादार, ठीक है। इसी की मालकिन है ये एच सी एल टेक्नोलॉजीज़ की। तो इसमें जो है सी एफ ओ के रूप में किसे चुना गया है, इनका नाम याद रखिएगा, इनका नाम है शिव वालिया, ठीक है। क्या नाम है इनका? शिव वालिया। अगला है, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का आयोजन बांग्लादेश से स्थानांतरित होने के बाद में कौन सा देश इसकी मेजबानी करेगा? ये भी बहुत आ, इंटरेस्टिंग न्यूज़ है और याद करने लायक न्यूज़ भी है, आ जाएगा इस बार, ठीक है। तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप बच्चे 2024 का बांग्लादेश में हो रहा था पहले, लेकिन अभी जो आईसीसी है उन्होंने डिसीजन लिया कि बांग्लादेश में नहीं जाएंगे खेलने के लिए, क्योंकि बांग्लादेश में जो है अभी इंटरनल डिस्टर्बेंस चल रही है ना, स्थायी नहीं हुई यहाँ पे अभी जो सिचुएशन है। तो इसके बाद जो है आपका जो मैचेस होंगे सारे के सारे कहाँ पे होंगे? दुबई में होंगे और शारजाह में होंगे, यानी कि कहाँ पे होंगे? यूएई में होंगे, ठीक है। तो यूएई को जो है इसकी मेजबानी दी गई है। किस शहर में नई इलेक्ट्रिक वाहन ईवी परीक्षण सुविधा स्थापित की जाएगी? अभी हुई नहीं है, अभी सिर्फ आपका क्या हुआ है, घोषणा हुई है। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल टेस्टिंग फैसिलिटी बचे, इलेक्ट्रिक व्हीकल की टेस्टिंग फैसिलिटी जो है आपकी स्टार्ट की जा रही है इंडिया में भी, और ये कहाँ पे की जा रही है? बेंगलुरु में, ठीक है। बेंगलुरु में ईवी की टेस्टिंग फैसिलिटी। कौन सा भारतीय राज्य ने कोंकण एक्सप्रेस वे की योजना बना रहा है? गोवा है, केरला है, महाराष्ट्र है, तमिलनाडु है, इनमें से कौन सा स्टेट है जो कि कोंकण एक्सप्रेस वे, एक्सप्रेस वे मतलब समझते हैं ना बच्चे, एक बहुत बड़ा, बहुत आ, बड़ी जो है आपकी अपग्रेडेड रोड, ठीक है। तो जो एक्सप्रेस वे जो है आपका बन रहा है ये कौन बना रहा है? तो कोंकण जब भी हम दिमाग में आता है, कोंकण तट आपको पूछा जाता है ज्योग्राफी में कि कोंकण तट कहाँ पे है, तो कोंकण तट बच्चे आपका महाराष्ट्र से स्टार्ट होता है, ठीक है। महाराष्ट्र के बाद जो है आपका एक गोवा तक जाता है, ठीक है। तो यहाँ से महाराष्ट्र से जो आपकी गोवा तक, उससे जो है कोंकण रेल भी कहा जाता है, जो भी ट्रेन यहाँ पे चलती है, ठीक है। तो ये जो कोंकण एक्सप्रेस वे बनाने जा रहा है वो है आपका महाराष्ट्र, याद देखिएगा महाराष्ट्र के द्वारा जो है इसे बनाया जा रहा है।
अगला है, हाल ही में किस आ, सबसे बुजुर्ग व्यक्ति का निधन हुआ है? इनका नाम याद रखिएगा बच्चे, अभी जो है जापान के थे ये और 117 की उम्र में जो है इनका निधन हो गया है, ठीक है, जापान के थे। और इनका नाम आपको पूछा हुआ है कि नाम क्या था इनका, तो पर्सन इन न्यूज़ की आपकी क्या है खबर है, इनका नाम था मरियाना ब्रेनस, ठीक है, मरिया सॉरी मारिया ब्रेनस, सबसे बुजुर्ग व्यक्ति का निधन हुआ है, 117 उम्र के थे। अगला है, भारत के किस देश में किस देश को मानवीय सहायता के लिए लगभग 1400 किलोग्राम कैंसर रोधी दवाओं की खेप भेजी है? देखिए इंडिया के द्वारा एक ह्यूमैनिटेरियन एग्जिस्ट असिस्टेंट भेजा गया है। असिस्टेंट के रूप में हमने क्या भेजी है, लगभग 1400 केजी कैंसर रोधी दवाएं भेजी हैं। तो कौन सी कंट्री को भेजी है? इराक है, सीरिया है, तुर्की है, लेबनान है। इनमें से हमने कौन सी देश को भेजी है? ये ये हमने भेजी है बच्चे सीरिया को। याद रखना, भारत ने कौन सी कंट्री को भेजी है? सीरिया को भेजी है। क्या भेजी है? कैंसर विरोधी दवाएं भेजी हैं, लगभग चौदह सौ केजी। किस कंपनी ने भारत में जेन थ्री ई मोटरसाइकिल पेश की है? कौन सी कंपनी है ये? जनरेशन थर्ड की ई मोटरसाइकिल, जनरेशन थर्ड की ई मोटरसाइकिल कौन सी कंपनी का है जिसने सबसे पहले ई स्कूटर निकाला था ना, वो है आपका ओला, ओला ई मोटरसाइकिल। अगला है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना शुरू की है जिसके तहत क्या किया जाना है, उन निराश्रित बच्चों को पच्चीस सौ रुपये मासिक सहायता प्रदान की जाएगी जिसके माता पिता की मृत्यु हो चुकी है। तो जो निराश्रित हैं यानी कि जो अनाथ बच्चे हैं उनको हर महीने जो है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपये दिए जाएंगे। इसका नाम क्या है? मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना, ठीक है, याद रखिएगा मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना बच्चे ये है। और ये कौन से सरकार के द्वारा शुरू की गई है? ये है यूपी की गवर्नमेंट, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा इसे शुरू किया गया है। अगला है, किस भारतीय राज्य शहर की सरकार 20,000 सेवानिवृत्त बिजली कर्मचारियों के लिए कैशलेस चिकित्सा सुविधा शुरू करने जा रही है? इस न्यूज़ को ध्यान से पढ़िएगा। ये किसके लिए बच्चे? ये है आपके बिजली कर्मचारियों के लिए, यानी कि इस स्टेट में जो भी आपके इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है वहाँ पे जो भी कर्मचारी अभी कार्यरत हैं, काम कर रहे हैं, उन लोगों के लिए क्या किया गया है, उनकी हेल्थ से रिलेटेड एक सर्विस स्टार्ट की गई है, कैशलेस स्वास्थ्य सुविधा शुरू की गई है। और ये कौन सा स्टेट है आपका? ये है आपका दिल्ली, याद रखना बच्चे, ठीक है। अब ये यूनियन टेरिटरी है लेकिन दिल्ली सरकार के द्वारा घोषणा की गई है कि बीस हज़ार सेवानिवृत्त बिजली कर्मचारियों के लिए कैशलेस चिकित्सा सुविधा शुरू करने जा रही है दिल्ली की गवर्नमेंट। किस ब्रांड ने उद्यमों को शिक्षा और क्षेत्रों को ध्यान में रख करके नए क्रोम बुक लॉन्च किए हैं? चलिए तो थोड़ा सा याद रखिएगा, एक ऐसा क्रोम बुक बच्चे जो कि इंटरप्रेन्योर इंटरप्राइजेस से रिलेटेड है, जो कि एजुकेशन से रिलेटेड है, ठीक है। इन दोनों को ध्यान में रख करके एक अपग्रेडेड क्रोम बुक जो है लॉन्च किया गया है। कौन सी कंपनी ने इसे लॉन्च किया है? इनमें है आपकी एसर, ठीक है, एसर ने क्या है, एक ऐसा क्रोम बुक जो कि उद्यम से रिलेटेड हो, एंटरप्राइजेस से रिलेटेड हो, जो कि एजुकेशन से रिलेटेड हो, ठीक है, ऐसा क्रोम बुक जो है एसर के द्वारा लॉन्च किया गया है। किस राज्य सरकार ने रिटायर्ड साथी हेल्पर्स ऑफ नाइट कार्यक्रम शुरू किया है? अब ये जो आपकी गवर्नमेंट है इन्होंने यहाँ पे बच्चे थोड़ी सी हो गई गलती, ठीक है, ये है आपका रात्रियर, ठीक है। अब रात्रियर साथी हेल्पर ऑफ नाइट, ठीक है, ये आपका शुरू किया गया है। बेसिकली क्या है बच्चे, इसमें आपका महिलाओं की है, वुमेन सिक्योरिटी के लिए जो है आपका ये योजना शुरू की गई है। और इसके तहत क्या किया जाना है, जो भी महिलाएं हैं, खास करके मेडिकल फील्ड की जो महिलाएं हैं, उन्हें जो है रात को, रात को जहाँ पे भी वो रहती हैं, रात की अगर उनकी नाइट शिफ्ट होती है तो नाइट शिफ्ट के लिए जो है उन्हें आपका एक अलग सा रूम दिया जाएगा और ऐसा रूम होगा कि उन्हें उस रूम से बाहर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जैसे कि वहाँ पे बेसिक सी फैसिलिटी दे दी, थोड़ा सा छोटा सा किचन, छोटा सा जो है आपका वॉशरूम, इस तरीके के। तो जो भी लोग नाइट शिफ्ट करते हैं महिलाओं के लिए, उनके लिए जो है आपका ये शुरू करने के क्या सर शुरू करने जा रही है। और कौन सी सरकार होगी ये, आपको ऑटोमेटिकली समझ में आएगा कौन सी गवर्नमेंट ने किया है ये, ये है आपका वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल है। पश्चिम बंगाल में जो कांड हुआ आप लोगों ने सुन लिया होगा उसके बारे में ना, जो भी वहाँ पे जो है आपका नर्स के साथ में हुआ है। तो उसके बाद बच्चे आपका गवर्नमेंट पे, चाहे वो आपकी केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, हर तरीके से जो आपके पॉलिटिक्स तो पूरे पीक पे इस समय, ठीक है, काम जिस दिशा में होना चाहिए था वो हो रहा है या नहीं हो रहा है। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट जो है आपका बीच में आ गया है। सुप्रीम कोर्ट ने सुमोटो कॉग्निजेंस लिया है, इस शब्द को भी याद रखिएगा बच्चे, ठीक है। सुमोटो कॉग्निजेंस मतलब क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट को अधिकार है, क्योंकि भारत में क्या है, न्यायपालिका जो है आपकी क्या है, स्वतंत्र है, इंडिपेंडेंस है, ठीक है। तो भारत में जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो जहाँ पे उसे लगता है कि मुझे बीच में आना चाहिए, ठीक है, ढंग से काम नहीं कर रही है सरकारें, तो वहाँ पर जो है बीच में वो आपका स्वतः संज्ञान लेता है उस मामले का। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में यही किया है, दोनों ही खास करके जो रिस्पॉन्सिबल स्टेट गवर्नमेंट है उन्हें जो है कटघरे में खड़ा किया है, स्टेट की जो पुलिस है, आपने क्या किया है अभी तक, कैसा आपको लोग काम कर रहे हैं, कार्रवाई कर रहे हैं, ठीक है, पूरे सबूत को मिटाने की कोशिश की गई, ठीक है, जो कल्प्रिट है उनको जो है आपका सपोर्ट इतना ज़्यादा मिल रहा है, उनकी बैकिंग कितनी स्ट्रांग है। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट जो है अभी बीच में है। बाकी बच्चे जो भी आता रहेगा, इतनी बड़ी न्यूज़ है अभी तो आप लोगों को सुनने को मिल रहा होगा लगातार, है ना, क्या क्या हो रहा है। तो वेस्ट बंगाल सरकार ने फिलहाल जो है आपका प्रेशर में क्या कैसे क्या उन्होंने फिलहाल ये कदम उठाया है कि इन्होंने रात्रि साथी साथी हेल्पर ऑफ नाइट, ठीक है, ये क्या है। दूसरा क्या है, लड़कियों को जो भी रात में नाइट शिफ्ट करती हैं उनके लिए ये आपकी सुविधा तो है, साथ में जो है आपको बच्चे जो रिटायर्ड होते हैं, जैसे कि आर्मी आर्मी से रिटायर्ड जो वुमेन्स हैं या फिर जो आपकी पुलिस से रिटायर्ड जो वुमेन्स हैं, उनको जो है आपका नाइट, जब नाइट नाइट वॉचमैन की बात करते हैं तो लड़कियों के साथ में जो है इस तरीके की महिलाओं को रखा जाना है, ठीक है, ताकि वहाँ पर वो सुरक्षित महसूस करें, सेफ महसूस करें, ठीक है। तो वेस्ट बंगाल सरकार ने अभी जो है इसकी घोषणा की है, देखते हैं कब तक इंप्लीमेंट होता है ये। तो रात्रिय साथी हेल्पर्स ऑफ नाइट ये जो है आपका वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट का है। सोलो ने आ, भारत में ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए पहला सौंदर्य क्लिनिक किस शहर में खोजा गया है? ये सोलो है बच्चे, ठीक है, कंपनी का नाम है।
देखिए इन्होंने क्या किया है, एक ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए, ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए पहला सौंदर्य क्लिनिक कौन सी सिटी में खोला गया है, कौन से शहर में खोला गया है? चेन्नई है, मुंबई है, बेंगलुरु है, मदुरई है, ठीक है, इसे याद रखिएगा। ट्रांसजेंडर्स के लिए पहला क्या खोला गया है, सौंदर्य क्लिनिक खोला गया है, ठीक है। तो इस शहर को थोड़ा सा याद रखिएगा, आप लोगों को याद रखना है बच्चे, ये आपका है तमिलनाडु में, तमिलनाडु में है मदुरई में, ठीक है। मदुरई में ट्रांसजेंडर्स के लिए क्या खोला गया है, पहला सौंदर्य क्लिनिक खोला गया है, ठीक है, फर्स्ट एस्थेटिक क्लिनिक खोला गया है। किस राज्य ने छात्रों को कृषि के बारे में शिक्षित करने के लिए धान के खेत को खेल के मैदान के रूप में रख करके एक स्कूल शुरू किया है? मतलब कि इन्होंने स्कूल बना दिया है धान के खेत में, ठीक है। तो किस लिए किया है? ताकि बच्चों को, छात्रों को कृषि के बारे में सिखाया जाए, ठीक है। तो ये कौन सी राज्य, आ, कौन सी स्टेट में हुआ है बच्चा? तमिलनाडु में हुआ है, केरला में हुआ, कर्नाटका में हुआ, आंध्र प्रदेश में हुआ है? ये हुआ है आपका कर्नाटका में, ठीक है। इन्होंने क्या किया है कि आंध्र सॉरी कर्नाटका सरकार ने क्या किया है, धान के खेतों में ही, धान के खेतों को ही जो है आपको क्या बना दिया है, वहीं पे मतलब आपका पढ़ाने के लिए वो उपयुक्त जगह चुनी है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा याद रखिएगा, इन्होंने एक ऐसा स्कूल लॉन्च किया है जहाँ पर कि धान के खेत होंगे, ठीक है, और धान के खेत में जो है आपका धान के खेत से शुरू, अभी तो धान का टाइम चल रहा है तो धान के खेत है, बाद में जो है गेहूं का टाइम चलेगा, गेहूं के खेत होंगे। बेसिकली मतलब वहीं पे जाकर के जहाँ पे प्ले ग्राउंड है, जहाँ पे एक्चुअल ग्राउंड जो रियलिटी होती है, वहीं पे जाकर के जो है उन्हें पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से याद रखना बच्चे कि कर्नाटका सरकार ने ये इनिशिएटिव लिया है। किस देश ने एलएनजी बुनियादी ढांचे और बिजली विकास के लिए भारत के साथ में समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? अभी हमने भारत और इसराइल के बीच का समझौता पढ़ा था, अभी ये है आपका भारत और श्रीलंका के बीच का, ठीक है। इंडिया और श्रीलंका के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है, दोनों का एग्रीमेंट किस चीज़ को लेकर के है बच्चे? ये है आपका एलएनजी का जो बुनियादी ढांचा है, ठीक है, और दूसरा है आपका पावर डेवलपमेंट, बिजली विकास को लेकर के, ठीक है। तो दोनों के बीच में, भारत और श्रीलंका के बीच में आपका ये समझौता हुआ है। कौन सी राज्य सरकार मुस्लिम विवाहों और तलाकों के अनिवार्य सरकारी पंजीकरण के लिए विधेयक पेश करने की योजना बना रही है? ठीक है, देखिए ध्यान से सुनिएगा, इस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा क्या किया जा रहा है, जो मुस्लिम शादियां होती हैं ना, जो मुस्लिम कपल्स की शादियां होती हैं, उन शादियों में और तलाक दोनों के लिए जो है आपका अनिवार्य सरकारी पंजीकरण, गवर्नमेंट रजिस्ट्रेशन जो है उसे मैंडेटरी करने जा रही है। और कौन सी स्टेट, कौन सी स्टेट की गवर्नमेंट बच्चे करने जा रही है आपकी, यह है असम की सरकार, ठीक है। असम की सरकार ने ये योजना बनाई है कि जो मुस्लिम शादियां होंगी उसमें चाहे शादी हो चाहे आपका डाइवोर्स हो, उनको रजिस्टर्ड किया जाना मैंडेटरी होगा। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने प्रथम ओलंपिक ई स्पोर्ट्स गेम शुरू करने के लिए किसके साथ में साझेदारी पर हस्ताक्षर किए हैं? ये थोड़ा सा ध्यान से बच्चे पढ़िएगा। देखिए साउथ कोरिया है, जापान है, चाइना है, सऊदी अरेबिया है, ये क्या है, अलग अलग देश हैं। इनमें से किसी के साथ में जो है आपका जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है आईओसी, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने पहली बार अंतर्राष्ट्रीय ई स्पोर्ट्स गेम शुरू करने जा रहा है, ठीक है। ओलंपिक ई स्पोर्ट्स गेम जब आपके शुरू होंगे तो इसे शुरू करने को लेकर के इनमें से इनमें से किसी एक कंट्री के साथ में, साउथ कोरिया है, जापान है, साउथ आपका चाइना है, आपका सऊदी अरेबिया है, ठीक है। तो किसके साथ में इन्होंने एग्रीमेंट किया है, इन्होंने किया है साउथ कोरिया के साथ में, से याद रखिएगा, ठीक है। तो international e sports Olympic games जो है आपके बहुत जल्दी बच्चे आपके शुरू होंगे, ठीक है, और साउथ कोरिया के साथ में जो है इसको लेकर के आईओसी ने एग्रीमेंट पे साइन किए हैं। तो यो ये हो गई आपकी कुछ अलग न्यूज़ और कुछ वही न्यूज़ जो हमने पढ़ी थी, ठीक है। बहुत सारी बच्चे हम स्कीम पढ़ रहे हैं ना, बहुत सारी योजनाएं पढ़ रहे हैं राज्य सरकार की, केंद्र सरकार की, खास करके राज्य सरकार की उन योजनाओं को याद रखिएगा जहाँ पे पैसे देने की बात होती है, ठीक है। हज़ार रुपये महीना, पच्चीस पच्चीस सौ रुपये महीना, ये जो भी आपके जि, जिस भी स्कीम में पैसे दिए जा रहे हैं, चाहे महिलाओं को चाहे पुरुषों को हो, ठीक है, फाइनेंशियल असिस्टेंट वाली स्कीमें आपको याद रखनी है। कौन सी राज्य सरकार की है, राज्य सरकार में जो है सरकार के हेड यानी कि चीफ मिनिस्टर कौन है, किसके द्वारा इसकी घोषणा की गई है, कौन सी कम्युनिटी इसके बेनिफिट लेगी, इस तरीके के प्रश्नों का उत्तर आपके पास में होने चाहिए, ठीक है। चलिए फिर इस हफ्ते का पूरा रिविजन यहीं पर समाप्त होता है। मिलते हैं फिर अगले हफ्ते पहली क्लास के साथ में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।